Hello friends, Minakshi boutique में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम इस तरह के ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे, वो भी बिल्कुल फ्री, जीरो कॉस्ट में, घर पे पड़े बेकार चीज़ों से। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इस तरह के ऑर्गेनाइज़र जब हम मार्केट से लाते हैं तो वो काफ़ी महंगी मिलती है और जल्दी ख़राब हो जाती है। इसमें आप अपने क्लॉथ्स को, बच्चों के खिलौनों को या फिर सर्दियों के कपड़ों को या फिर रजाइयों को स्टोर करके रख सकते हैं। इसे आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग बड़ी या छोटी भी बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने पुरानी पैंट ली है। आप किसी भी तरह के पुराने क्लॉथ्स को ले सकते हैं, पुरानी बेडशीट हो गई या फिर कोई भी पुराना कपड़ा ले सकते हैं। तो ये पुरानी पैंट है जो ख़राब हो गई है, नीचे की मोहरी भी ख़राब हो गई है और पॉकेट के साइड भी ख़राब हो गई है। और इसमें लगाने के लिए एक चावल गेहूं की बोरी लेंगे। तो सबसे पहले हम पैंट को इस तरह से सेट कर लेना है और यहाँ से हम कट कर देंगे। आप इसे अपने साइज़ के हिसाब से बड़ी या छोटी भी बना सकते हैं। और नीचे की जो मोहरी है उसकी सिलाई भी हम खोल देंगे ताकि इसकी लेंथ बड़ी हो जाए। कट कर देंगे तो छोटी हो जाएगी। और साइड की सिलाई हम इस तरह से खोल लेंगे और इसे सीधा कर लेंगे। दूसरे पीस में भी सीधा कर लेंगे और हमें इसे इस तरह से ज्वाइंट कर लेना है। तो ये हमारा बड़ा सा पीस बन के रेडी हो जाएगा। बीच से सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए सिलाई लग गई है और ये हमारा बड़ा सा पीस बन गया है। और इसमें लगाने के लिए जो हमने चावल गेहूं की बोरी ली थी इसे भी कट कर लेंगे। यहाँ से ये देखिए एक्स्ट्रा हो रहा है तो इसे कट कर लेंगे। आप अपने साइज़ के हिसाब से बना सकते हैं। तो यहाँ से ये देखिए छत्तीस इंच है और यहाँ से ये अट्ठाईस इंच है। और हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे मिलाते हुए और एक बार और फोल्ड करेंगे। तो ये हमारा चार फोल्ड में हो गया। और यहाँ पर एक पिन लगा लेंगे ताकि इधर उधर ना घस के। और यहाँ से हम सात इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से भी सात इंच पे निशान लगाएंगे और इसका एक बॉक्स बना लेंगे। तो इस तरह से मिलाते हुए इसका बॉक्स बना लेंगे और अब इसे कट कर देंगे। तो ये देखिए कट हो गया है और ये हमारा एक पीस रेडी हो गया चावल गेहूं की प्लास्टिक की बोरी का। ये जो हमने पैंट वाला पीस रेडी किया था उसके ऊपर हमें इस तरह से रखना है। ये सीधा वाला हिस्सा है और ये जो चावल गेहूं की बोरी वाला है इसे हमें इस तरह से उल्टा करके रखना है, मतलब प्रिंट वाला हिस्सा ऊपर की तरफ रखना है और इसे इस तरह से पिन लगा के सेट कर लेना है। और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा है उसे कट कर लेंगे। और इसके किनारे में हमें यहाँ से देखिए थोड़ा सा हमें खुला रखना है और बाकी चारों जगह पे मतलब सारे जगह पे सिलाई लगा के रेडी कर लेना है।
तो ये देखिए सिलाई लग गई है और इसमें जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर देंगे। और ये देखिए पैंट वाला हिस्सा हमने सीधा रखा था और चावल गेहूं की जो बोरी है, जो वाइट वाला पोर्शन है, उसे नीचे की तरफ रखा था और प्रिंट वाला ऊपर की तरफ रखा था। और यहाँ पे कॉर्नर्स पे छोटे छोटे कट्स लगा देंगे और जो हमने थोड़ा सा खुला छोड़ा है वहाँ से इसे सीधा कर लेंगे। तो ये जो प्रिंट वाला हिस्सा है प्लास्टिक की बोरी का, वो अंदर की तरफ चला जाएगा, वो अंदर हो जाएगा, उल्टा की तरफ है तो वो अंदर की तरफ चला जाएगा। और इसे इस तरह से कॉर्नर को निकालते हुए सीधा कर लेंगे। और यहाँ से जो खुला हुआ है वहाँ से हमें इस तरह से मिलाते हुए इसके सभी जगहों पे किनारे पे सिलाई लगा लेना है और फिर यहाँ से इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए सिलाई लग गई है और ये देखिए वाइट वाला हिस्सा प्लास्टिक का बोरी का ऊपर की तरफ आ गया है। और ये देखिए कॉर्नर से जो पीस बचा था उसे मैंने ज्वाइंट करके बड़ा पीस बना लिया है। इसे इस तरह से कट कर लेंगे। इसका हम हैंडल बनाएंगे। पंद्रह बाय थ्री इंच का दो पीस लिया है। इसे इस तरह से फोल्ड करके इसका हैंडल बना लेंगे। इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए हमारा हैंडल बन के रेडी हो गया। अब हम इसे हैंडल अटैच करेंगे इसमें। तो हमें इस तरह से मेजर कर लेना है और देख लेना है जहाँ कम वाला हिस्सा है तो एक साइड से कम है और एक साइड से ज़्यादा है, तो कम वाले हिस्से की तरफ से हमें हैंडल को अटैच करना है। और इस तरह से हम इसका सेंटर मार्क कर लेंगे। सेंटर मार्क करने के बाद हमें यहाँ से निशान लगाना है दोनों साइड में सेंटर मार्क से रखते हुए थ्री इंच और थ्री इंच पे, तीन इंच तीन इंच पे निशान लगाना है। यहाँ से हम हैंडल को अटैच करेंगे। इस तरह से पिन लगा के पहले सेट कर लेंगे और उसके बाद उसके ऊपर से सिलाई लगाएंगे। सेम उसी तरह से हमें दूसरे साइड भी हैंडल अटैच कर लेना है। तो ये देखिए हमारा हैंडल अटैच हो गया है। और अब हम इसे इस तरह से कॉर्नर से मिलाते हुए पहले पिन लगा लेंगे, फिर उसके बाद इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। उसी तरह से दूसरे साइड भी पिन लगा के सेट कर लेंगे। बाकी सारे किनारों को भी इस तरह से मिला लेंगे, कॉर्नर्स को मिलाते हुए इस तरह से कॉर्नर्स को मिलाएंगे और पिन लगा के सेट कर लेंगे। फिर उसके बाद सभी के ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए सिलाई लग गई है और अब हम इसे सीधा कर लेंगे। इसके कॉर्नर्स को निकालते हुए सीधा करेंगे, इसके किनारे को अच्छी तरह से निकाल लेंगे और सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए सीधा हो गया है और एक जगह पे हम निशान लगा लेंगे और इसके किनारे का हम मेजर कर लेंगे, चारों साइड के राउंड का मेजर कर लेंगे। तो यहाँ से ये देखिए ये साठ इंच आ रहा है और इसमें हम एक इंच प्लस कर लेंगे, यानी कि इकसठ इंच हमें लेना है। तो इस तरह के कोई भी आप कपड़ा ले सकते हैं, बेडशीट हो गई पुरानी या फिर कोई भी पुरानी प्लाजो है या फिर कोई भी पुरानी साड़ी है, कोई भी फैब्रिक आप ले सकते हैं इसके फ्लैप बनाने के लिए। तो मैंने पुरानी साड़ी का यूज किया है। ये देखिए दो लेयर में है।
इसमें हम इसका फ्लैप बनाएंगे। तो यहाँ से हम इकसठ इंच लेंगे, यहाँ से इकसठ इंच लेंगे और यहाँ से हम तेरह इंच लेंगे। और अब हम क्या करेंगे कि यहाँ से इसे इस तरह से रखेंगे दो लेयर में और यहाँ से दो इंच पे निशान लगाएंगे और उसके बाद यहाँ से हमें यहाँ से यहाँ तक सिलना है और ऊपर नहीं सिलना है। तो यहाँ देखिए हमने दो इंच पे जो निशान लगाया था वहाँ तक हमें नहीं सिलना है, उसके नीचे से सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए दो इंच तक हमने खुला छोड़ा था और अब हमने हमें इस तरह से इसके ऊपर से सिलाई लगाना है। तो ये देखिए सिलाई लग गई है। ये हमारी डोरी लगाने के लिए बन गया है। और इसे इस तरह से हम पहले हाफ इंच, आधा इंच, फिर उसके बाद एक इंच का फोल्ड करते हुए इसके ऊपर से पूरे में सिलाई लगा लेंगे। लगभग ये डेढ़ इंच का ये फोल्ड हो गया। इस तरह से हमें किनारे पर लॉक करके सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए हमारे फ्लैप के लिए डोरी वाला बन के तैयार हो गया है। और अब हम इसे अटैच करेंगे मेन पीस में। तो ये देखिए ये जो सीधा वाला हिस्सा है अंदर की तरफ को है, ये देखिए हमारा सीधा है और ये उल्टा है। तो हम इसे इस तरह से पहना देंगे, मतलब अंदर की तरफ कर देंगे और इसको इस तरह से मिलाते हुए जो अंदर वाला हिस्सा है उसे मिलाते हुए इस तरह से पहले पिन लगा के सेट कर लेंगे। तो हमें सीधा उल्टा देख लेना है, उल्टा वाला हिस्सा अंदर की तरफ को रहेगा। तो ये जो सीधा है उसे हमें मिलाना है। इस तरह से मिलाते जाएंगे और पिन लगा के सेट कर लेंगे और हैंडल को अंदर की तरफ को रखेंगे और इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए सिलाई लग गई है। और अब हम इसे इस तरह से अंदर की तरफ को कर लेंगे फ्लैप और फिर इसके ऊपर से सिलाई लगाएंगे और हैंडल को ऊपर की तरफ को करते हुए इसके किनारे पे सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से हमारा पाइपिंग जैसा बन जाएगा। तो ये देखिए सिलाई लग के रेडी हो गई है और देखिए अंदर से भी ये काफ़ी अच्छे से फिनिश हो गई है। और ये अब हम क्या करेंगे, इसके कॉर्नर पे हमें इस तरह से पकड़ते हुए एक सिलाई लगा लेंगे ताकि किनारे अच्छे से फिनिश हो जाए और देखने में भी इस तरह से वो काफ़ी अच्छी लगती है। तो ये देखिए सिलाई लग गई है चारों कॉर्नर्स पे। तो ये देखिए हमारा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो गया है। और अब हमने जो डोरी वाला बनाया था तो इसके लिए हम डोरी बनाएंगे। तो इस तरह से रेडीमेड ट्राउज़र वगैरह में जो डोरी आती है उसका भी आप यूज कर सकते हैं और नहीं तो आप फैब्रिक के भी बना सकते हैं। तो हमें डोरी कितनी बड़ी लेनी है देख लीजिए। तो ये देखिए जो हमारा मेन पीस है उससे हमें थोड़ा सा पाँच छः इंच लगभग बड़ा रखना है। तो इसके लिए मैंने ये साड़ी वाले फैब्रिक का ही डोरी बनाया है और ये दो इंच चौड़ी पट्टी है। इसे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे तो ये हमारी डोरी बन के रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए हमारी डोरी बन के रेडी हो गई है। अब इसे हम लगाएंगे। तो इस तरह से आप पिन ले लें, कोई भी पिन ले सकते हैं। और इसे हम जो हमने फ्लैप बनाया था इसमें डोरी लगाने के लिए खुला छोड़ा था उसमें हम डोरी लगा लेंगे।
तो ये देखिए हमारी डोरी लग गई है और इसके किनारे पे हम गांठ लगा देंगे तो ये अच्छी तरह से लॉक हो जाएगा, खुलेगा नहीं। और ये देखिए बेस के लिए हमें सेम मेजरमेंट का इसके लिए कार्डबोर्ड कट करना है। कार्डबोर्ड लगाने से इसकी फिनिशिंग अच्छी होती है और ये स्टिफ रहता है। हमें इसे इस तरह से सेट कर लेना है कार्डबोर्ड को अंदर की तरफ से। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये सेट हो गया है। सेम मेजरमेंट का कट किया था, इस तरह से ये अच्छे से स्टिफ रहता है। ये देखिए हमारा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो गया। अब मैं इसे इसमें आपको क्लॉथ्स रख के दिखाती हूँ। देखिए इसमें कितने सारे क्लॉथ्स आ गए हैं। आप इसमें सर्दियों के कपड़े भी रख सकते हैं, कंबल वगैरह भी रख सकते हैं। तो ये देखिए कितने सारे साड़ी इसमें रखे हुए हैं। क्लॉथ्स को रखने के बाद इसका जो फ्लैप है हम इसे इस तरह से पैक कर लेंगे। इस तरह से डोरी को जब खींचेंगे तो ये अच्छी तरह से बंद हो जाएगा और इससे हमारे क्लॉथ्स गंदे भी नहीं होंगे। आप इस ऑर्गेनाइज़र को अलमीरा में भी एडजस्ट कर सकते हैं या फिर रैक पे भी रख सकते हैं। तो कितनी आसानी से हमने ये पुराने पैंट से और एक चावल गेहूं की बोरी से और पुरानी साड़ी से ऑर्गेनाइज़र बना के रेडी कर लिया। इसे बनाने के लिए मैंने पुरानी बेडशीट ली है। आप इसमें कोई भी पुराना कपड़ा ले सकते हैं, चाहे या फिर कुर्ती या नाइटी या फिर कोई भी कपड़ा ले सकते हैं। और इसमें लगाने के लिए मैंने आटा बैग लिया है, इसे धो लिया है और इस तरह से पहले हम कट कर लेंगे। उसके बाद आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग बड़ी या छोटी बना सकते हैं। तो ये मैंने दो पीस कट किए हैं। इसकी मेजरमेंट है 24 इंच बाय 14 इंच का दो पीस मैंने कट किया है। और एक फ्लैग बनाने के लिए एक पीस कट किया है। इसकी 13 इंच बाय 14 इंच का एक फ्लैप के लिए मैंने पीस कट किया है। और इसी के मेजरमेंट का हम ये बेडशीट कट करेंगे। कोई पुराना कपड़ा ले सकते हैं आप। तो ये देखिए बेडशीट पुरानी है जो फट चुकी है, तो इसी का मैं यूज करूँगी। और इस प्लास्टिक के मेजरमेंट का ही हम बेडशीट का भी कट कर लेंगे। तो ये कट हो गया है। और अब हम क्या करेंगे कि बेडशीट को ऊपर से इस तरह से आटा बैग को रखेंगे और मिलाते हुए पहले पिन से सेट कर लेंगे। ये प्लास्टिक है तो इधर उधर स्लिप करती है, इसलिए अच्छी तरह से पहले पिन लगा के सेट कर लेंगे। उसके बाद इसके चारों तरफ पे सिलाई लगाएंगे। इस तरह से दूसरे पीस में भी पिन लगा लेंगे। और ये जो हमने फ्लैप के लिए एक पीस कट किया था उसे भी पिन लगा के सेट कर लेंगे। और इसके किनारे में चारों साइड से हम सिलाई लगा लेंगे। आप चाहे तो इसके बीच में भी सिलाई लगा सकते हैं। ये देखिए सिलाई लग के तैयार हो गई है। इसमें जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसे कट कर दिया है। और अब इसमें हम इस तरह से फोल्ड करते हुए इसके किनारे किनारे चारों साइड में सिलाई लगा लेंगे। इसी तरह से तीनों पीस को हम तैयार कर लेंगे।
ये देखिए चारों साइड में सिलाई लग के तैयार हो गई इस तरह से। ये हमारा किनारा पैक हो गया है। हमने तीनों पीस में सिलाई लगा के तैयार कर ली है। अब हम एक पीस लेंगे और उसका सेंटर मार्क करेंगे। और अब हम छोटा वाला पीस भी लेंगे जो हमने फ्लैप के लिए तैयार किया था। तो जिधर से थर्टीन इंच है उधर से हम सेंटर मार्क निकाल लेंगे। तो ये सेंटर मार्क निकल गया है। और इस तरह से जो हमने निशान लगाई है उस तरह उस पर मिलाते हुए पिन लगा के सेट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक इसकी सिलाई लगा लेंगे। तो ये सिलाई लग गई है। और अब हम इसके ऊपर से दूसरा पीस जो हमने रेडी किया था उसको रखेंगे और इसके दोनों साइड से सिलाई लगा लेंगे। तो इसकी सिलाई लग चुकी है। ये देखिए सिलाई लग गई है। और अब हम इसके कॉर्नर्स की कट करेंगे तो यहाँ पर हम फोर बाई फोर इंच का बॉक्स बनाएंगे। इस तरह से निशान लगा के बॉक्स बना लेंगे। उसी तरह से दूसरे कॉर्नर पे भी हम four inch by four inch का बॉक्स बनाएंगे। अब इसे कट कर देंगे। तो ये हमारा दोनों साइड का कॉर्नर कट हो गया। और ये नीचे के साइड जो खुला हुआ है तो पहले हम फ्लैप को हटा लेंगे और उसके बाद यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लेंगे। तो नीचे के साइड भी सिलाई लग गई है। और अब हम इसके कॉर्नर की सिलाई करेंगे जो हमने साइड से कॉर्नर कट किया था। तो पहले पिन लगा के सेट कर लेंगे। उसी तरह से दूसरे साइड भी पिन लगा लेंगे। पिन लगा लेने से अच्छी तरह से सेट हो जाता है और सिलाई अच्छे से लगती है तो इसकी सिलाई कर लेंगे। और ये देखिए सिलाई लग गई है। अब इसे हम सिंपल पट्टी से फिनिश कर लेंगे। तो ये एक इंच की पट्टी है, इस सीधी पट्टी, और इसे हम फिनिश कर लेंगे। तो ये देखिए सिलाई लग गई है, पट्टी लग के फिनिश हो गई है। और अब हम इसे सीधा कर लेंगे। और अब हम इसे इस तरह से किनारे से पकड़ते हुए इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो ये अच्छा सा फिनिशिंग इसमें अच्छी आती है और देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो इसके चारों साइड्स पे हम सिलाई लगा लेंगे और इसके फ्लैप में हम वेलक्रो अटैच करेंगे। आप चाहे तो इसमें बटन्स भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से हम वेलक्रो अटैच कर लेंगे दोनों साइड में। तो ये देखिए किनारे पे सिलाई लग गई है चारों कॉर्नर्स पे और फ्लैप में ये वेलक्रो भी अटैच हो गया है।
हैंडल बनाने के लिए मैंने दो पीस लिया है, ten inch by four inch का, और उसके बीच में हम प्लास्टिक का एक इंच का पीस रखेंगे। उसको बीच में इस तरह से रखते हुए इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे तो ये हमारा हैंडल बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए हमारा हैंडल बन के रेडी हो गया है। अब इसे हम अटैच करेंगे। तो इस तरह से जहाँ पे सिलाई का निशान लगा हुआ है तो उसे हम सेंटर बना लेंगे और ऊपर की साइड से नीचे की तरफ थ्री इंच पे निशान लगाएंगे और दोनों साइड से थ्री इंच थ्री इंच पे निशान लगा लेंगे और उसके ऊपर से हैंडल अटैच कर लेंगे। तो इस तरह से पिन लगा लेंगे पहले, उसके बाद सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से हम घर में बेकार पड़े हुए चीज़ों से बहुत ही काम की चीज़ बना सकते हैं जो मार्केट में काफ़ी महंगी मिलती है। इसमें ना मैंने फोम का यूज किया है, ना ही चैन का यूज किया है और ना ही रैस बैग का। तो बिल्कुल फ्री में ज़ीरो कॉस्ट में बनके तैयार हो गया ये ऑर्गेनाइज़र। इसमें आप क्लॉथ्स रख सकते हैं या फिर अपने पसंद से कोई भी चीज़ रख सकते हैं और अपने पसंद के हिसाब से इसकी साइज़ बड़ी या छोटी भी कर सकते हैं। तो मैंने इसमें देखिए क्लॉथ्स रखा है, काफ़ी सारे क्लॉथ्स आ गए हैं इसमें। तो फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है, थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।